नमसकार दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी के सभागत है आज मैं आप लोंके साब ने बहुत ही टेस्टी में और पालग की सब Anthology आलुपालव को बनाने के लिए दो याराम से पूरी टाल सकते हर ज़न निकाल कर इसको मैँने अच्स्क अचे घ्लीन कर लिया है इसके बाद मीज़ा चेसट ओधू कर फिर काट आगे की तरफ यहां पर दिखाएंगे तो यहां पर देखिए मैंने पालक को अच्छी से दूने के बाद काट लिया था अब बहुत ही अच्छी सिसको कट करके तयार हो चुका है तो अब हम चलते हैं आगी की तरफ पर यहां पर मैंने दो मीडियम साइज के आलू थे इसको भ और जीरा और जीरा ऑर नहर Więconi को थोड़ा सा हम estok कर लेना है यहां पर दौ्पी लाल mirrors और इसे हमें अच्छे से ने लिया प्राल प्रावा साल गतो हमें झाला से siya क्वाई का या यहाँ पे बाद पर हमारी अच्छे से फ्र्राइगे चन्राइगे उन्हाइगे करना इसके बाद यहाँ पर उसके पाद पेशे के nauह जए लिया है आज इस तरह से आप साग बनाएंगे ना आपको जरूर पसंद आएगा और जो साग का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है अब इसमें हम एड़ करेंगे आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर और एक चोथा ही चमच लाल मिर्च पाउडर बस अब इसमें कोई भी हम मसाला करेंगे इस थोड़े से तेल और मसाले में ही यह सब जी इतनी जबरदर्स बंती है दोस्तों कि आप दो रोटी की जगए चार रोटी खा जाएंगे अब आलो को हमें अच्छे से ढख कर दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेना है जब तक यह थोड़ा सा सौफ्ट नहो क्या है इसको भी आट करेंगे और डालक युज कर रहे हैं तो नमक ध्यान से डालिएगा लेकिन यह वाला जो नपालक होता है ज़्यादा खारा नहीं होता तो इसमें में टेश्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और डालक अच्छे मिक्स कर देंगे और आलोक हमें ल कर दोस्तों को कब देती हुआ और तो विज बिच के चलाते हुए अच्छे से पक चुका है बहुत ही अच्छी से अच्छे हो चुके हैं और हमारा मसाला भी बहुत अच्छे से भून चुका है तो इसमें इस टेज पे हम डालेंगे निज देखिए आलो बिल्कूल लगबखक चुका है अगर आप इस तरह से अलू और अच्छे से गलने के बाद साख डालते हैं तो साख का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है बिल्कुल ग्रीन रहता है तो इसी तरह इसी लिए आप इसे बाद में ही एड़ किजिए और सभी पालोग यहां पर मैंने डाल दिया है औ अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोस्तों अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंस अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए हमारी सब्जी बनकर तयार ना हो जाए तक इसे हम कवर करके बीच-बीच में चलाते हुए पका लेंगे तो दोस्तों अगर आपको पहाड़ी पालक अवलेबल हो कहीं से बे तो प्लीज एक बार ज़रूर मेरे कहने से एक बार सब्जी कर दिखाते हैं अब मार्केट में बिल जाता है और पालक है प्रचुर मातरा में आयन होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लावदायक होता है तो इसका सेवन हमें ठंडी में तभी हरी सब्जियों को सेवन जरूर करना चाहिए तो देखिए हमने सब्जी को बहुत ही 3-4 मिनिट तक बीच बीच में चला कर पका लिया है और हमारी सब्ची बनकर बहुत एच्छे से तयार हो चुकिए अलू पालक साग बनकर तयार है इसे खाने के लिए तो इसको मैं आपको सर्व करके दिखाती हूं दोस्तों आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल भी ब्लैक है पसंद आएगा दोस्तों तो चलिए उमीद है आपको आज की ए मेरी चोटी सी वीडियो पसंद आई होगी ये रेशिपी पसंद आई होगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टेसीके साथ तब अल्दी खाएे हैं ये हैंट गए ठांक्यू ऑपार वाचिंग